वेल्गम तु स्टड़ी आएक्यू एना हम अमित वरिदी के लोर हम इंडियन कॉंस्टिटूशन कर रहे हैं लेक्चर नमबर छे में हमने फंडमेंटल राइट्स स्टार्ट किये थे जिसमें हम अनुचेद नमबर बारा से अनुचेद नमबर उननिस डिसकस कर चुके हैं आज लेक्चर नमबर सेवन में इस सिरीज में हम फंडमेंटल राइट्स पार्ट टू पार्ट टू अर्था लेक्चर का पार्ट टू The first part is lecture 6 and the part 2 is the lecture 7. हम continue करेंगे fundamental rights के बारे में. हमारा उदेश्य है कि Indian quality की जो लक्षमी कान्थ की किताब है competitive exams के लिए इसको 100 घंटे में करने का. इसी उदेश्य में हम आगे बढ़ रहे हैं and we are on the 7th lecture. यहाँ पर fundamental rights जो है वो अनुचेद समीधान के part number 3 में दिये गए हैं. Part number 3 में दिये गए हैं. आज article 20 से 35 तक कराये जाएगा. Part lecture number 6 में अनुचेद number 12 से 19 तक किया जा चुका है. So part 3 Indian constitution का है, यह part 2 जो है fundamental rights के lecture का है. Lecture number 7 is basically the part 2 of the lecture number 6. Let's start and continue. अगर आपको sir के साथ social media पर जुड़ना है तो अपने पसंद के social media को download कीजिए and बस वहाँ पर Amit Kilhor को search कीजिए and I'll be there to answer any doubts related to the quality series. किसी भी समय आप कभी भी इसको देख रहे है, you can find me on this social media. You can shoot the questions, कोई doubt आए आपको समिधान से संबंदित, मौलिक अधिकारों से संबंदित, तो वहाँ पर मैं मिलूँगा. अब आप देखिए, उदेश्य हमारा है लक्षमी कांत को सौ घंटे में करने का. पुराने वाले जो lectures है, historical background complete हो चुका है, constitution किस परकार से बना है, ये complete हो चुका है. प्रियंबल complete हो चुका है, part 1 of Indian constitution, जिसमें article number 1 से 4 तक आते हैं, जो union और territories के बारे में बात करता है, वो discuss हो चुका है. पार्ट 2, जिसके अंदर citizenship से संबंदित प्रावधान है, provisions है, वो भी हमने complete कर लिया है, और हमने ये भी समझ लिया है, कि citizenship constitution के अंदर, सिर्फ और सिर्फ 26 जनवरी 1950 को कौन-कौन Indian नागरिक होगा, ये decide करता है, और उसके बाद संसद यानि Parliament को ये power देता है, कि वो अपने लिए एक नया कानून बना सकता है, citizenship का, इसके बाद अब हम स्टार्ट कर चुके हैं, part 3, part 3, very legitimately, is the most important part of the Indian constitution, ऐसा UPSC prelims को कोई question paper नहीं है, prelims का, जिसमें part 3 से question ना पूछा गया, fundamental rights से, lecture number 6 में हमने article number 12 से लेके, article number 19 तक complete कर लिया था, from here on, we will be studying article number 20 से, हम fundamental rights के बारे में ये अनुचेद number 12 है, वो सिर्फ और सिर्फ state को define करता है, यानि इस पूरे के पूरे part 3 में, जब भी कहीं पर state word आएगा, तो उसकी जो definition है, वो article number 12 में दी हुई है, फिर हम discuss करते है article number 3 में, जो की laws की definition देता है, और ये बताता है कि constitution से पहले कोई भी कानून, अगर fundamental rights के against जाए And then from there on, हम अनुचेद number 14 के दौरा पढ़ते हैं, first fundamental right of equality, equality के साथ साथ आपको इस बारे में भी अब understanding है, कि जो fundamental rights है Indian constitution में, वो total 6 groups में divided हैं, अलग से 6, पहले 7 हुआ करता था, right of property, अनुचेद number 31 में था, उसको भटा दिया गया, it is not anymore, amend कर दिया गया, उसको 44 में amendment के दौरा और उसको एक legal right बना दिया गया, article number 301 के तहत, हमारे हाँ पर इस समय जो समू है, fundamental rights का, वो 6 का है, यानि कि सबसे पहले जो rights है, वो सारे के सारे equality से सम्बंदित है, समानता से सम्बंदित, कि किस तरीके से पूरे देश के सारे नागरिकों के अंदर एक समानता बनाई जा सके इसको equality के rights कहते हैं, यह 14 से 18 के बीच पे हैं, पांच article equality establish करने के लिए, उसके बाद सरतंतरता से सम्बंदित जो rights है, आपको कौन-कौन सी सरतंतरता मिलेगी, अब और आपको किसी परकार से कोई arrest ना किया जा सके, जो सरतंतरताओं के rights हैं, वो है 19 से 22 तक, यह भी basically 5 rights है, इ article number 19, article number 14 and the article number 21, इसको golden triangle of fundamental rights कहा जाता है, बहुत important है, एक equality का right है, एक basically freedom है सारी की सारी और एक right to life है, article number 19 के अंदर, छे आपको freedoms दी गई है, जो कि आपने सारी की सारी डीटेल में पढ़ दी है, and now from here on we start the lecture number 7, article number 20 के साथ, article number 20, आपको कुछ protection provide करता है in respect of conviction of offenses, समझे, इसके अंदर तो total तीन प्रावधान है, तीन प्रोविजिन है, और तीनों के तीनों का अलग मतलब है, अगर हम सरलता से देखे, article number 20 क्या क्या बोलेगा, यह बात ध्यान रखिए, सबसे पहले, एक बात कहता है, यह ex post facto law के बारे में, in the simplest term, यह बात यह है, कि आपको कोई भी criminally, jail में नहीं डाल सकता है, state या कोई भी government, सरकार, police, judiciary, आपको किसी ऐसे crime की punishment नहीं दे सकती है, जब आपने कुछ किया हो, और उस सम्मंदित कोई कानून exist ना करता हो, यानि कि suppose कीजिए, आज 2020 है, और 2015 में आपने कुछ ऐसा क एक example लेते हैं, आज मास्क नहीं पहनेंगे, तो 2000 रुपे का चलान है, ठीक है, लेकिन मास्क तो आप 2015 में भी नहीं पहने हुए थे, तो क्या 2015 में मास्क ना पहनने के उपर, आपका चलान काटा जा सकता है, यानि कि पुराना जो जब कानून बनता है, तो वो उसी दिन से शुरू होता है, वो पीछे से लागू नहीं किया जा सकता, specifically in the criminal proceedings, डीटेल में भी देखते हैं, दूसरा है double geopardy, double geopardy, जिन जिन लोगों ने picture देखे, शेहनशा, अमिता बच्चन की, रातों को निकलता हूँ, मैं शेहनशा, वो वाली movie जो होती है, उसमें double geopardy का concept में शेहनशा एक कोट में जाके ही basically villain को मार देता है, और उसके बाद judge को बोलता है, कि इसकी murder की सजा तो मैं पहले ही पाच चुका हूँ, double geopardy कहने का मतलब है, कि देश का कानून आपको same crime के लिए दो बार सजा नहीं दे सकता, and the third one, self-incrimination, यानि कि आपको कानून के सामने ऐसा कोई भी evidence नहीं prove करना होता है, जिससे आपको खुद को jail हो जाए, यानि you are not liable to give anything to the law or the police, जिससे आपको खुद को jail हो जाए, आप अपने आपको self-incriminate नहीं कर सकते हैं, when it comes to the criminal offenses, सारे के सारे issues को एक-एक करके देखते हैं, थोड़ा सा detail में, आर्टिकल 20 grants protection against arbitrary and excessive punishment to an accused person, whether citizen or foreigner or legal person like a company or a corporation, और इसमें तीन प्रोविजन हैं इस direction में, ये बात आप ध्यान रखिएगा कि हमारे जो fundamental rights हैं, कुछ fundamental rights सिर्फ Indians के लिए हैं, कुछ Indians और foreigners दोनों के लिए हैं, तो ये इस बात को identify करके रखिएगा कि कौन सा कानून किस किस पर ल इलीगल अरेस्ट जो है, वो foreigners का भी नहीं किया जा सकता, तीन वाली, no ex post facto law, no person shall be convicted of any offense except for violation of a law in force at the time of the commission of the act, nor subject to a penalty greater than the prescribed by law in the force at the time of the commission of the act, एक example देते हैं इसके बारे में, सपोस कीजिए कि आप 2018 में गाड़ी चला रहे थे, और उस समय red light को basically आप cross कर देते हैं, तोड़ दे रात का समय था, तो आपको लोगा कोई जरूरत नहीं है, रुकने की red light थी पर अपने गाड़ी तोड़ दी, अब ये illegal था, ये law तोड़ना हुआ आपका, लेकिन उस समय कैमरे में फोटो खिच गई आपकी, अब वहाँ पर चलान था, 2018 में, 1000 रुपे का चलान था red light करने का कानून बना दिया गया कि fine लगेगा, 10,000 रुपे का 6 महीने की jail भी होगी और आपका license भी जब्द कर लिया जाएगा, ऐसे में, subjected to a penalty greater than prescribed by law, in force at the time of the commission, आपका जो act था, क्योंकि वो 2018 जुलाई में किया गया है, तो उस समय जो कानून fine बताता है, सिर्फ वही लगेग अब बाद में, अगर 2019 में fine बढ़ा दिया गया है, या license जब्द कर दिया जाता है, तो अब वो आपके उपर applicable नहीं है, अब आपको 2019 में भी, अगर commission पह लेता, तो सिर्फ 1000 रुपे का fine देना ही पड़ेगा, उसके अलावा आपको कोई और punishment नहीं दी जा सकती, More importantly, convicted of any offense except for violation of law in the force, अगर का आप कुछ ऐसा काम करते हैं आज hypothetically, जो कि आने वाले समय में crime घोशित कर दिया जाता है, एक example के तोर पे देते हैं, ठीक है, आज कुछ ऐसा कर दिया आपने, जो आने वाले समय में crime हो जाएगा, ऐसी चीज़ को, अगर दुबारा सामने ले से क 2025 में कोई कानून बन गया है, जो कि आज किये होई चीज़ को crime मानने लग दाता है, तो उसको ex post facto, यानि retrospective में apply नहीं कर सकते हैं, आप safe हैं, वो जो कानून बनने से पहले कुछ भी काम किया जाता है, उसको basically crime नहीं मानना जाता है, crime उसको उस दिन से माना जाता है, जिस दि इन से कानून बनता है, यानि कि ex post facto law नहीं बनते हैं, ex post facto मतलब की retrospective law नहीं बनता है, this only applies to criminal proceedings, याद रखिये, civil proceedings retrospective हो सकते हैं, कहने का क्या मतलब हो, suppose कीजी आपने एक काम स्टार्ट किया, आपने एक business डाल लिया है, ठीक है, और वो business सिर्फ उसे 5% टेक्स देता है, ठीक ह रहे थे, और 2010 से 2020 तक आपने जो tax दिया है, वो सिर्फ 5% था, अब 2020 में या 2021 में भी सरकार ऐसा कानून बना सकती है, कि retrospectively आपसे tax ले सकती है, वो कानून के अंदर लिख सकती है, कि जो ये tax है, ये 2010 से अपलिके बले है, तो आपको 5% की बज़ा, याद से 15% देना तो यानि civil matters में जो कानून है, वो retrospectively apply किया जा सकता है, but when it comes to crime, जो criminal matters होते हैं, उनमें कभी भी जो कानून है, वो retrospectively apply नहीं किया जाएगा, पहली बात होगी, दूसरी बात double jail party, आपको किसी भी तरीके से persecuted and punished for the same offense more than once, जिसने भी शेहनशा देखिया, वो जानते हैं, जज की तरफ देखके एक बड़ा सा भाशन देते हैं, और उसको जज को याद दिलाते हैं कि तुमने ही मुझे इसके murder की सजा आज से 15-20 साल पहले उमर कैद की सजा सुनाई थी, और वो मैं पूरी सजा काट के आया हूँ and now you can't punish me again for this, right? इस परकार से ऐसा कुछ उसमें plot थ जिस चीज के लिए आपको एक बार सजा मिल चुके है, उस चीज के लिए दुबारा नहीं होगी, suppose कीजिए कि murder की सजा साथ साल है, अगर आपको साथ साल की murder की सजा मिल गई और अब कानून बदल के सजा कर दी basically, 15 साल की या 20 साल की, तो ऐसे में दुबारा से नहीं मिलेगी कि आप दुबारा से क्योंकि कानून ने सजा बढ़ा दिये तो आपको दुबारा से उस case को चला के बना दिया जागा, ऐसा नहीं हो सकता है, however इसके अंदर एक बात ध्यान रखेगा, again, this only applies to the criminal and when this prosecution is done by a judicial authority, क्या मतलब हुआ, मतलब यह हुआ, कि अगर कोई चाहे, तो जो administrative bodies होती है, वो भी अभी आपके उपर कानून फिर भी यूज कर सकती है, अगर जैसे आप example के तौर पर दे सकते हैं, कि sexual harassment का कोई case है, अगर वो court में जाता है, तो किसी भी, जिस भी person के उपर sexual harassment का charge है, उसको punishment मिल सकती है, लेकिन same offense के लिए, उनकी company या organization भी steps ले सकती है, या करते हैं, तो that is considered allowed, वो उसको ऐसा नहीं माना जाएगा कि एक गुनहा की दो बार punishment मिल रही है, सरलता से बात कहें, तो एक गुनहा की एक punishment होती है, दो बार नहीं मिलेगी, तीसरा होता है, self-incrimination, no person accused of any offense shall be compelled to be a witness against himself, confession होता है, याद रखिये, confession कई जंगों पर admit भी किया जाता है, लेकिन उस confession के बल पर conviction नहीं होती है, उसको बस use किया जा सकता है, आप अपने साथ में add कर सकते हैं, last में जो conviction होगी, उसके लिए police को prove करना पड़ेगा, कि ये इस प्रकार से ऐसे ऐसे crime commit किया गया था, ये सारे के सारे उनको, जो भी circumstantial evidence है, they will have to prove it, no person can be compelled to provide evidence against himself, again, this only applies to the criminal one, civil proceedings पे, अगर आप कुछ documents ऐसे छुपा कर बैठे हुए हैं, तो आप से compelled भी किया जा सकता है, फिर इसके अंदर चोटी मोटी exceptions भी है, जैसे आपको अगर अपने fingerprints देने, right, अब कोई ये कहीगा कि मेरे fingerprints तो basically police के पास पहले से हैं, मैं criminal हूँ, अगर मैं fingerprints देंगू, तो मैं पता चल जाओंगा, मैं crime में, ये तो, मैं incriminate हो जाओंगा, खुद मेरे fingerprints देख लिए तो, मुझे पता है कि crime वाली जो जंग है, वहाँ पर भी fingerprints है मेरे, नहीं, ऐसे में ये जो दो-तिन है, कि वह fingerprints देना, ये कोई आपको incriminate करने के लिए नहीं है, ये तो police procedure का हिस इसको आप नहीं रोख सकते हैं, that is what article 20 is, illegal और arbitrary arrest से बचाने के लिए, कि police पता चले कोई आप से दुश्मन ही निकालने सरकार में, एक बार जेल करा ही साथ साल कि आपने सच में crime किया था, जैसी भार ने के लिए बोला, दुबारा से इसके उपर एक नया case चला दो किसी परक important articles, definitely the most widely interpreted article, बिल्कुल सबसे simple सा, शरल सा है, protection of life and personal liberty, no person shall be deprived of his life, or personal liberty, except according to the procedure established by law, इस चब्दों को धान से पड़ु है, और कई सारी सी important चीज़ देखिए इसके अंदर, इसमें एक शब्द है, कि आपकी life की जो deprivation है, और liberty की जो deprivation है, किसी भी तरीके से नहीं होगी, accept the procedure established by law, अब इसमें जो understand करने की बात वो ये है, कि जब ये case Supreme Court के पास पहली बार गया, तो Supreme Court ने कहा कि procedure established by law है, उन्होंने उस समय थोड़ी सी narrow understanding की, गोपालन केस बड़ा 1950 का बड़ा popular case है, उसको कहा जाता है, गोपालन केस, ठीक है, उस गोपालन केस में, article number 21 को, Supreme Court ने कह था, कि life को और liberty को deprive नहीं किया जा सकता, परन्तु अगर कानून बना दिया जाए, procedure established by law से किया जा सकता है, अगर कानून बना दिया Parliament, ने law ने बना दिया, law ऐसा है, तो फिर हम उसको बीच में रोकेंगे भी नहीं, law से किया जा सकता है, इसका मतलब ये था, कि arbitrary executive action था, तो उससे तो Supreme Court ने आपको बचा लिया, परन्तु arbitrary legislative action को उन्होंने sanction दे दिया, legislative action को क्यों sanction दिया, ये word देखके, procedure established by law, तो अगर कोई law गलत बना दिया जाए, suppose कीजिए, and there is a possibility, बहुत सारे history के अंदर ऐसे कानून रहे हैं, जो कि valid नहीं थे, जो कि draconian थे, जो कि illegal रहे हैं, बाद में illegal घोशित हुए है, नमक कानून देख लीजिए, रॉल एटेक देख लीजिए, but Supreme Court के interpretation ये थी, कि अगर procedure established by law है, यानि एक procedure बनाया गया है, जो कि कानून से ही बनाया गया है, तो basically valid है life की deprivation और liberty, अब इसमें executive, तो आपको arbitrary नहीं कर सकता है कुछ भी, क्योंकि executive को तो कानून के साथ ही चलना पड़ेगा, लेकिन legislative action, legislative कोई भी arbit कानून बना सकता था, अब suppose कि ये legislation यही कानून बना देता, कि जो भी mask नहीं पहनेगा, उसको basically एक साल की सजा, जेल में, तो fine नहीं छोटा सा एक साल की जला, अब that is too much, and in a sense arbitrary also, ऐसी चीज से, basically पहले गोपाल and innovation and interpretation happened in the mean का case, क्या होती है और बताता हूं, देखिए, article 21 declares no person shall be deprived of his life or personal liberty, कहने का मतलब, life or liberty का क्या मतलब है, कि life, यानि आपको कोई jail में detained नहीं कर सकता है, मार नहीं सकता है, liberty का मतलब है, कि आपकी जो सारी की सारी आजादी है, वो आपसे छीन ली जाएं, freedom of speech छीन ली ज और यह सब को available है, चाहे नागरिक हो आप देश के, चाहे ना हो, चाहे मतलब क्या ना मैं भाहर से foreigner आई हो, तो सब के लिए वे लिए, article 21 applies to each and everyone, पूरे के पूरे humanity पर apply कर रखा है, ठीक है, लेकिन, अब यहाँ पर इसी बात पर गोपालन केस पे हुआ, Supreme Court ने एक narrow interpretation ली इस article की, it held कि protection under article 21 is available only against arbitrary executive action, not against arbitrary legislative action, क्यों, वही क्योंकि उस article में लिखा हुआ है, by procedure, by procedure established by law, तो अगर law ने procedure established कर दिया, तो फिर हम क्यों उसके अंदर intervene करें, यह narrow interpretation थी, 30 साल के बाद Supreme Court ने दुबारा से का कि नहीं, ऐसे नहीं चलेगा भाई, 1978 में दुबारा से बात की गई, म Supreme Court ने Gopalan case की judgment को overrule कर दिया, ठीक है, and it took a much more wider interpretation, और वो 1970 का जो समय था, जब basically constitution की wider interpretation start हुई, आप देखेगा कि article 21 किस level पर पहुँच गया, तो आप तो basically सबसे important बन गया, अगर 1950 की judgment पर चलते, तो इस article की कोई खास value नहीं रह जाती, इसका मतलब तो सिफ यह था कि Parliament किसी भ paradigm permanently, it says that a life of liberty and person, right to life and liberty of person, can be deprived by a law, provided by the procedure, prescribed by law, which is reasonable, fair and just, इन्हों ने law के उपर, एक obligation डाल दी, कि कानून अगर बनेगा, तो वो reasonable होना चाहिए, fair होना चाहिए, और just होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि अगर आप मास्क नहीं पहने हुए है, तो आपको दो साल की jail हो गई, this is not reasonable, neither it is just, neither it is fair, बिलकुल गलत वात है, यह हलकी फुलकी देखी जाए तो, यह जो था, अब इस concept में, जो actually में हम discuss करते हैं, quality में, इसमें concept क्या होता है, कि जो यह procedure है, कि कानून, सिर्फ कानून बनाने से कानून नहीं बन जाता है, वो उसका एक parameter होना चाहिए, reasonable, just or law, इसको कहते हैं, due process of law, due process of law, American constitution में एक concept है, due process of law, कि कानून तभी valid होता है, जब वो reasonable हो, just हो, और fair हो, इसको बताता कौन है, यह बताएगा Supreme Court, कि कौन सा कानून reasonable है, just है, fair है, ठीक है, यह custodian of the constitution, custodian of the law, यह बात decide करेंगे, but this gives, takes away an important power from the parliament, legislation से एक important power ले लेता है, arbitrary power नहीं लेगा वो, अब legislation, arbitrary law नहीं बना सकता है, life liberty को deprive करने के लिए, इससे पहले, अगर सिर्फ और सिर्फ procedure established by law पर जाएंगे, तो legislation, यह नि पारलेमेंट कैसा भी कानून बना देगा, बई, majority की तो बात है, majority तो किसी party के पास आह जाती है, जो मर्जी कानून बना दिया, and then nobody will be able to do anything, वई, ऐसे में तो legislation यह कानून बना सकता है, अगर आप particular color के कपड़े पहनोगे, तो मैं आपको जेल भेज दूगा, और वो कानून बन गया, तो procedure established by law हो गया, है arbitrary, लेकिन procedure established by law है, इसी लिए, due process of law is so important, कि सिर्फ कानून important नहीं होता है, वो reasonable हो, just हो, fair हो, उसको पूरा process भी जो है, वो कानून का process important होता है, सिर्फ और सिर्फ उसके अंदर जो word लिगे हुए है, procedure established by law हो, वो महत्तोपून नहीं है, इनका गान्धी case is so important, इस interpretation के बाद, जो right to life and liberty है, उसके अंदर से article number 21 से maximum number of implicit rights निकले हैं, भई, अधिकार आपका जीने का है, लेकिन जानवरों की तरह भी तो जीया जा सकता है, सिर्फ जीना उस मतलब में नहीं है कि, actually में तो अगर हम देखे हैं, तो everybody is alive, a dog is alive, a cockroach is alive, a lion is alive, a tiger is alive, a deer is alive, everybody is alive, लेकिन उनका existence जो हो human existence तो consider नहीं किया जा सकता, article right to life or liberty है, ये human dignity के साथ ज implicit rights, जो कि लिखे नहीं गए हैं, परंतु किसी अधिकार के अंदर आते हैं, जो कि Supreme Court ने पिछले 50 सालों में अपनी अलग-अलग judgment में बताए हैं, जैसे right to life with human dignity, ये अनुछेद number 21 का implicit right है, right to livelihood, ये अनुछेद number 21 का implicit right है, right to privacy, free legal aid, solitary confinement में नहीं रखा जा सकता, क्यों, क्यों right to reputation, right to travel abroad, अगर आप देश में पैदा हुए हैं, तो आपको देश के अंदर बांध कर नहीं रखा जा सकता, अगर आप चाहेंगे तो भाहर भी travel करेंगे, against bonded labor, कोई भी आपसे बंदवा मज़ूरी नहीं करा सकता, right to sleep, अगर पुलेस आपको पकड़ ले, और उसके बाद 20-25 दिनों तक सोने ना दे, तो इसका मतलब आपके right to life का हनन हो रहा है, right to freedom from noise pollution, right to electricity, ये सब अधिकार पिछले 50 सालों में अनुछेद नंबर 21 के implicit rights हैं, एक list है लक्षमी कान्त में 35 इस परकार से जो implicit rights हैं, और एक छोटा सा prelims में question भी बनता है, देकिन directly ask you, नीचे option देकर कि इसमें से कौन-कौन से अधिकार जो हैं, वो implicit right है, article number 21 से, याद कर लिजेगा, पढ़ लिजेगा, रटा लगाने की जोड़त नहीं है, common sense से आ जाएंगा, धोड़ा-थोड़ा, that is nothing much more complex about it, article number 21 है, ए, capital में लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये हो गया, कि ये हमारा amendment के द free and compulsory, पूरा नाम सुनेंगे, तो उसमें ये है कि right to free and compulsory education, उसको RTE Act कहते हैं, ये बात कि सिक्षा देनी चाहिए, ये actually में पहले से लिखी हुई थी, अनुछेद number 45 में, परन्तु अनुछेद number 45 था, वो एक DPSP था, तो वो justiciable नहीं था, it cannot be, उसके लिए case court में नहीं जा है सकता था, DPSP था, जो founding father से उन्हें लगा कि सिक्षा जो है, वो सबसे basic अधिकार होना चाहिए, इस चीज को finally 2009 में हमने सोचा कि अब इसको completely हम इस परकार से इतने equipped हो चुके है, इतने economically developed हो चुके है कि हम पूरे देश को सिक्षा free और compulsory primary education, याद रखे, professional education और post-graduation वो इ primary education fundamental right है, this is also very important to understand, right to education and anuched number article 21A जो है, वो primary education की fundamental right देता है, पढ़के देखिये, article 21A declares that the state shall provide free and compulsory, compulsory है, एक भी ऐसा नहीं कि, free है तो वो तब किसको चोड़ भी सकते हो, all children of the age of 6 to 14 years, छे से 14 साल के सारे के सारे बच्चे जितने भी भारत देश में, उनको free और compulsory education मिलनी चाहिए, in such a manner as the state may determine, this provision makes only elementary education a fundamental right, not higher or professional education, याद रखे, higher education, fundamental right नहीं है, जन्मेल अधिकार है आपका, freedom है आपको पढ़ने कि, आसे को रोक है कोई नहीं, परम तू fundamental right नहीं है, इतना महतवपून है, सुनने में नहीं पता चलता है, सिक्षा, सिक्षा is such a complex issue, education जो है, क्योंकि हम लोगों को मिली हुई है, so we might feel, कि इतनी कोई बड़ी बात नहीं है, परंतु देश का एक बहुत बड़ा तबका, कभी भी जिन्दगी में education नहीं पा सकता है, उन सब को एक pen के stroke से, permanently free or compulsory primary education देने के लिए, भारत ने अपने समीधान के अंदर, मौलिक अधिकार दे दिया, constitution से पहले ही, इस amendment, 86 constitutional amendment जो की 2002 में हुआ है, इस से पहले ही हमारे समीधान में free and compulsory education कहते थे, article number 45 में, बट वो DPSP है, part 4 में आएगा, हम पढ़ेंगे उसके बारे में, वो DPSP है, directive principle था तो उसको enforceable नहीं कर सकते थे, और नहीं उसमें judicial intervention हो सकती थी, परन्तु अब इस चीज को बदला जा सकता है, बदल चुका है, अब सिक्षा जो है, वो एक मौलिक अधिकार है, और उसको बदला भी जा सकता है, इसी pursuence में, आर्टिकल 21A के pursuence में, पारलियमेंट ने inact किया, Right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009, इससे कोशिश की जाएगे कि हर्च छात्र को प्रोवाइड किया जाए, अजर मौका मिला, तो इसी पॉलिटी की सीरीज में, कुछ हम मेजर एक्स पढ़ेंगे देश के बारे में, जिसमें हम Right to Education वाल एक्स भी पढ़ेंगे, अभी के लिए सिर्फ ये बात ध्यान रखिए, कि अनुछेद नंबर 21A के अंदर Right to Education का कानून बनाया गया है बाद में अब basically, and more importantly, एक ही important बात है, Elementary Education is Fundamental, Rest, जो Professional है, Higher Education है, that is not a fundamental right, Legal right है, अब पढ़ सकते हैं उसको, अब आते हैं अनुछेद नंबर 22 के भी तर, Freedom है ये, पढ़ने की Freedom है, जाब रखिए, Freedom, Right to Education, आजादी दी जाली आपको, हम इस समय, 19 से 22 के बीच में पढ़ रहे हैं, ठीक है 19, 20, 21, 21A और 22, पांच अधिकार, जोकि आपको सबतंतरता हैं प्रोवाइड करते हैं, अब आ जाते हैं, Article No. 22 के उपर, Article No. 22, दो परकार की Detention, Arrest के बारे में बात करता है, ठीक है, Arrest के बारे में, दो परकार का Arrest होता है, एक तो Punitive Detention, Punitive Detention का मतलब कि आपने Crime कर दिया है, पनिश्मेंट के लिए Detain किया जाएगा, Punitive Detention, और दूसरा Preventive Detention, Crime करने से पहले ही पकड़ने का, अब आप लोगों में से जो लोग सिनेमा देखते हैं, उनमें से किसी ने Minority Report देखी होगी, टॉम क्रूस की मूवी है, Minority Report, Minority Report में, एक Futuristic, एक स्टोरिक अपलॉट है, कि Future में, जो Crime होने से पहले ही, Basically, Criminal को पकड़ लिया जाता है, Actually, Preventive Detention, कुछ उसी परकार का प्रावधान है, पर Crime होने की संभावना होने से पहले ही, Criminal को पकड़ लिया जाए, और कुछ समय के लिए Detain कर लिया जाए, Detail में पढ़ते हैं, Punitive Detention का मतलब है, कि जिस आदमी ने Crime किया है, लेकिन उसके भी कुछ अधिकार होते हैं, उसके भी ऐसा नहीं कि उसको completely जानवर होगी तरह उसके साथ behave किया जाए, उसको चार अधिकार दिये गए है, पहला अधिकार यह है, कि जब भी किसी को arrest किया जाएगा, Detain किया जाएगा, तो उसको inform किया जाएगा कि कि क arrest किये जाने के बाद, 24 घंटे के अंदर अंदर उसको एक magistrate के सामने produce करना होता है, याद रखिए ये 24 working hours है, कभी कभी आपने सुना होगा, कुछ लोगों ने, कि पुलिस जनरली कई बार जब किसी को arrest करने जाती है, तो कई बार कुछ दिन वेट करके Friday को arrest करती है, Friday को शाम और संडे को अगर court की छुटी है, तो इस आदमी को अब आपको 24 घंटे के अंदर अंदर प्रेजेंट करना है court में, परन्तु क्योंकि Saturday और संडे working day है तो वो count नहीं होगा, अब सीधा Monday की सुभह इसको arrest होगा, तो तीन दिन कसमे मिल जाता है police को criminal के साथ, ऐसा कई जंगों understand करें law को, तो जो भी आदमी arrest होता है, 24 घंटे के अंदर अंदर उसको magistrate, working 24 hours के अंदर उसको magistrate किता है, आगे, क्या नाम है, president करना होता है, magistrate अगर permission नहीं देता उसको वापिस arrest करने की, तो उसको वहीं पर छोड़ना पड़ेगा, you have to release the person, अगर आपने 24 घंटे में magistrate के सामने, उसको produce नहीं किया तो, और magistrate जब permission देगा, तभी आप उसको detain और arrest करें रखते हैं, यह हमारा अनुचेद नमबर 22 है, तो इसके अंदर, जो लोग arrest होते हैं, जो लोग detain होते हैं, याद रखी, अभी से पहले, हम generally free citizens के बारे में बात कर रहे हैं, अब एक specifically article आया ह जहां पर special cases discuss होना start होया है, वो लोग जो arrest होया है, यह general लोगों के लिए नहीं है, सिर्फ arrest और detain होने वालों के लिए है, यह article, दो टाइप की detention होती है, punitive and the preventive, punitive का मतलब punishment, punitive, सजा देने के लिए जो detain के अगया है, और preventive मतलब prevent करना है, हमें यह, crime को ही prevent करना है, is to punish a person for an offense committed by him after trial and conviction, preventive का मतलब यह है कि detention of a person without trial and conviction by the court, चीक है, preventive detention, यानि कि अभी trial भी नहीं हो, कोई कानू, जब क्राइम ही नहीं कि है, तो फिर court में का आप क्या थाबित करने लेके जाएंगे, लेकिन उसके बावजुद भी इसको detain करने की बात चल रही है, पुलिस को शक है कि चुनाब होने वाले हैं और कुछ अराजक तत्व, कुछ राइट्स करने की कोशिश करेंगे, ऐसे में पुलिस शक के बिना पर कुछ अराजक तत्वों को चुनाब से पहले गिरफ्तार कर लेती है, प्रिवेंटिव डिटेंशन के थार, अब सबसे पहले पढ़ते हैं पहले वाले पार्ट को, जो कि प्युनिटिव डिटेंशन के बारे में है, फर्स्ट पार्ट ऑफ आर्टिकल ट्वंटीटू, तो जो आदमी अरेस्ट हुआ, डिटेंशन के अंदर आपको अरेस्ट किया जा रहा है, अगर आप अरेस्ट हो जाते हैं, तो आपको एक लीगल प्रेक्टिशनर लॉयर से मिलने का अधिकार होता है, और आप उसे डिफेंड करने के लिए यूज भी कर सकते हैं, राइट टू बी प्रोड्यूस बिफोर अमेजिस्ट्रेट विदिन 24 आर्स एक्स्क्लूडिंग दी जर्नी टाइम, 24 घंटे, वर्किंग और जर्नी टाइम, ऐसा नहीं है, कि जिस दिन पकड़ा, अब जेल में ले गए, अब जेल में जैसे टाइम लिखना पड़ता है, कि इस टाइम पे अपने जेल में उनको डाला गया है, अरेश्ट किया गया है, अब उसके बाद सपोस कीजिए कि रात को, hypothetically हम सोचते हैं कि दोपहर को एक बजे, मंडे को एक क्राइम क्रिमिनल को पकड़ा गया, अब अगली दिन तयार हुए इसको ले जाने के लिए, लेकिन थोड़ा सा जैम लग गया, और जैम लगते लगते जब पहुचे, तो डेड़ बज गया था, तो दो घंटे तो ट्रेवलिंग टाइम में ही लग गये थे, तो यह नॉमल बात है, परन्तु कई बार कानून में एक्चुली में लिख के देना पड़ता है, यानि वो जो magistrate है, अगर उसने मना कर दिया, या फिर उसने ऑथराइज नहीं किया, तो चौवेज घंटे बाद आपको छोड़ना भी पड़ेगा उस आदमी को, चलिए, तो पहले तो पहले तो एनिमी एलियन, याद रखीगा, एनिमी एलियन वो आदमी होता है, जिस देश के साथ हमाब वार पे हैं, अभी चाइना है, पाकिस्तान का कोई आदमी है, तो वो एनिमी एलियन नहीं माना जाएगा, इन जनरल अभी राइट नाओ, वी अनिमी एलियन, अगर वार डिकलेड है, तो उस समय कोई भी जिस भी देश के साथ डिकलेड होगी, तो उस समय जो भी उस देश का नागरी होगा, तो वो एनिमी एलियन माना जाएगा, एनिमी एलियन के पास यह अधिकार नहीं है, कि ऐसे आपको यह राइट्स मिलें कि 10 गंटे के अंदर, 24 गंटे के अंदर, इनिमी एलियन के पास है, इन फर्म किया जाए, जुरूत पढ़ने पर उनको अरेस्ट किया जा सकता है, अभी अभी हमने जो प्यूनिटिव डिटेंशन के जो चार प्रिंसिपल पढ़े थे, इन फर्म हो गए, मजिस्ट्रेट के पास लेगे जाना है, अगर टेक्स नहीं भरा और तब पकड़ लिये गए हो, तो ऐसा 24 गंटे का कोई रूल अप्लाई नहीं हो रहा है, अगर रहर को जैसी पकड़ा जाएगा, उसको चौवीस घंटे के अंडर अंदर मजिस्ट्रेट के ले जाना है, सिविल अरेस्ट के लिए नहीं होगा, अगर कोई रस्त हुआ, इसा नहीं है कि चौवीस घंटे में मजिस्ट्रेट के पास कैसे लेगा, इसको पहले ही बोला है कि deportation of alien, एक alien को पगड़ लिया, पाकिस्तान के साथ लड़ाय होड़ थी, कुछ पाकिस्तान नागरी को पगड़ लिया, बोले कि तुम वापिस जाओ भी लाहर जाओ अपने वापिस, बैसे में यह नहीं कि अब इनको 24 घंटे में करो, यह उनके उपर अप्लाई नहीं होता है, लॉजिकल, बट जाद रखियेगा, अब आजयते हैं, प्रिवेंटिव डिटेंशन पर प्रिवेंटिव डिटेंशन पर प्रिवेंटिव डिटेंशन आर्टिकल नमबर 22 के 2nd पार्ट में लिखा हुआ है, ग्रांट्स प्रोटेक्शन पर्सन फोगा अर्रेस्टिव डिटेंशन पर प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉज। जब किसी को preventively detain किया जाता है जैसे मैंने आपको example बता है कि चुनाव हो रहे हैं कई बार होता है कि चुनाव के समय में कुछ अराजक तत्व होते हैं कुछ गरबड करने की कोशिश कर सकते हैं तो ऐसे में कई बार वहां के जो SV साहब होते हैं पुलिस होती है वो ऐसे अराजक दत्वों को preventively detain कर लेती है लेकिन इस लिमिटेड तो थ्री मन्स तीन महिने से अधिक उसको preventively detain नहीं किया जा सकता है तीन महिने के बाद भी करना है सबोज कीजिए या ऐसे लगे कि भाई अभी तो मुद्दा गरम कुछ भी हो सकता है communal issues है ये इसको भार भेजेंगे तो ये जाके गढ़ बढ़ करेगा तब एक advisory board गठन किया जाता है जिसमें high court के judges होते हैं वो permission देगे कि ठीक है या कर लो आदमी risky है या इसको थोड़ा जेल के अंतर और रखिए अगर उन्होंने नहीं दी तो फिर basically उसको छोड़ना पड़ेगा the grounds of detention should be communicated to detenu however the facts considered to be against the public interest need not be disclosed तो अब जो again ये वही वाली बात है कि किसी को भी जब जेल होती है या फिर किसी को पकड़ा जाता है तो उसको बताया तो जाता ही है कि क्यों पकड़ रहे है इसके case में preventive detention में ये है कि अगर ज़रूरत पड़े कुछ ऐसी public interest का कोई मुद्दा हो तो ज़रूरी नहीं है बताना छोड़ भी सकते हो वैसे बता सकते हैं उसको आपको इसलिए पकड़ा गया है कि आप बहुती बड़े आराजक तत्व है तो detention order जब आएगा तो इसके against वो representation कोशिश भी कर सकता है कि आप जो बता रहे है पुलिस ने आपने मेरे लिए detention order निका ले लेकिन मैं तो ऐसा कोई अराजक तत्व वाला काम करने वाला नहीं हूँ पुलिस को लगा कि बात सच कह रहा है रिटन में दे रहा है तो छोड़ देंगे नहीं लगा बुल लगा कि ये बात तो तुमने पहले भी दो बार किया है तुम तो jail चलो preventively detain हो जाएगा अब एक interesting बात देखिए कि तीन महीने का है तीन महीने तक उसको detain कर सकते हैं चवालिसवे amendment and listen to this very interestingly चवालिसवे amendment x has reduced the period of detention without obtaining the opinion of advisory board from three to two months तो तीन महीने से दो महीने कर दिया गया है परंतु तम से लेके 1976 से लेके 50 साल बीच चुके है आज तक provision has not yet been brought into force hence आज भी तीन महीने का process जो है वो continue रहता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा use नहीं होता है प्रिवेंटिव डिटेंशन तो इसलिए ज़्यादा बड़ा मुद्डा exist नहीं करता है बट चवालिसवे amendment में ये बात ध्यान रखेगा 44th amendment दो बाते ध्यान रखेगी 42 amendment था 42 amendment हमारे देश का इतना important amendment है उसको meaning institution कहते है इंदरा गांदी जी ने किया था इमर्जेंसी के समय में कि सब बदल दूंगी मैं पूरे के पूरे किसमी धान के अंदर उसके अंदर जो बहुत सारे major changes थे उनको पलटा गया था 44th amendment में ये दोनों के दोनों amendment एक दूसरे को dilute करने के लिए ये मतलब 42nd basically legislative और executive की powers को बढ़ाने के लिए था और 44th ने उसमें जितने भी गलत गलत चीजे थी उन सब को dilute कर दिया गया तो ये दोनों एक दूसरे के साथ कौन जोने इसमें पढ़िएगा 44th में preventive detention अब सोच के देखे कि इंदरा गानी ने emergency कर दिया जो भी political opinion उन सब को jail बेज दिया ये लोग जब jail बेज के वाबिस आएंगे सरकार बन नहीं है ये वो कानून है जो कि preventive detention के कानून government ने बनाए है इनहीं preventive detention के तहट जैसे मीजा का कानून है टाड़ा संजदत जी हमारे टाड़ा के अंदर jail गए थे पोटा prevention of territory activities ये तीनों तो repeal हो चुके हैं इस समय अनलाफूल activities and prevention act ये अभी repeal नहीं हुआ है इसके तहत किसी को पकड़ के तीन महीने के लिए jail में रखा जा सकता है तीन महीने से अधिक रखना है तो किसी advisory board को आप उसे पूछ सकते है परमिशन ले सकते हैं और उसके बाद तीन महीने के बाद भी तीन महीने के बाद भी उ अनलाफूल activities prevention act उनी सोड़ सट में बनाता बीच में कई बार अमेंड भी हुआ है and it is still applicable in India अब एक इंटरस्टिंग बात यह है कि जो प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट होता है यानि क्राइम करने से पहले किसी को जेल बेज़ ज़ना यह कहीं exist नहीं करता United States of America को पता भी constitution और जहां पर है वहां पर सीव legal है constitution का part नहीं बनाया गया है it is unknown in USA USA में तो preventive detention possibly नहीं है इसलिए तो बड़े खुशो के minority report बना रहे थे कि ऐसा बहतरीन idea आया है दिमाग में कि एक movie बना देते है crime करने से पहले किसी को पकड़ना है Tom Cruise और Steven Spielberg नहीं ऐसा सोचा क्योंकि उन् इसलिए preventive detention science fiction है they had to make a movie for this in science fiction हमारे लिए तो political satire हो जाएगा एक political drama हो जाएगा अगर प्रिवेंटिव डिटेंशन पे बनाएंगे तो it was resorted to the Britain in first and second world war preventive detention British rule में था इंडिया में कुछ laws है जैसे कि Bengal State Prisoners Regulation Act of 1880 Defense of India Act of 1939 provided for preventive detention लेकिन इसके अलावा अब कहीं पर बड़ी अच्छी democratic countries में नहीं है सिर्फ भारत ही पुरे के पुरविश में ऐसा है जिसने preventive detention को अपने constitution में लिख दिया है US से और UK constitution छोड़ो उनके वहाँ पर किसी प्रगाल का ऐसा कानून अब एक्जिच नहीं करता है आटिकल 19 से 22 तक खतम हो गए यह सब के सबना आपके सवतनतरता के बारे में बात करते हैं अब उसके बाद दो आटिकल आते हैं आटिकल 23 और 24 अब देखिए कि अब अधिकार जैसे जैसे आब आगे हाले हैं एक्स्प्राइटेशन से रोकने के लिए कहते हैं कि प्रोहिबिशन ओफ ट्रैफिक इन हुमन बिंग्स एन फोर्स लेबर हमारे भारत में एक सोसाइटी में एक प्रेक्टिस हुआ करती थी बेगार पुरानी कहीं पर आपने कोई अमरीश पुरी की ठाकूर वाली पिक्चर देखियो उसके अंदर जो ठाकूर लोग होते थे कई गरीब लोगों को अपने खेतों में एंप्लॉई करके रखते थे कभी पहले इन्होंने 60-70 साल पहले या इनके पिताजी ने कोई थोड़ा सा उधार लिया था और वो उधार आस तक चुकाया नहीं जा रहा है तो उनके पुत्र और उनके पोते-पोती भी बेसिकली इनके खेतों में पर्मानेटली काम करते रहेंगे बिना पैसे के इसको कह हालत में यह नहीं हो सकता है कि आपका जो उधार है वो बिसिकली आपके घर फ्री काम करकर चुका दे यह अलाउड नहीं है ट्रैफिक इन हूमन बिंग्स और बेगार और अदर स्रिमिलर फॉर्म्स और फोर्स लेबर आर प्रोहिबिटेड एनी कॉंटरवेंशन अव दिस स्लेवरी नहीं हो सकती है किसी भी परकार का इंसान का कारोबार नहीं किया जा सकता है बच्चों का भी नहीं और बेगात किसी भी परकार की बंधुहा मजदूरी भी नहीं किया सकती है इनके लिए अलग-अलग कानून बनाए गए जैसे जिसमें से एक है इम्मॉरल ट्रेफिक प्रिवेंशन एक्ट अलग-अलग कानून ये बात तो अब आप समझ ही गए होगा कि इस चीज़ डीटेल में नहीं है उसके लिए पार्लेमेंट के पास पावर्स होती है उसी को का आपने से तो इसकी बंदवा मजबुरी कर सकते नहीं सबके लिए अपलेबल है बनो मजबुरी किसी से फोस्तलि किसी से भी नहीं कराये जा सकता। पूरे विश्व का कोई भी आदमी हो इक प्रोटेक्स दी इंडिविज्वल नाट ओनली अगेंस दी स्टेट अगेंस दी प्राइविट परसन स्टेट तो करेंगे नहीं कोई प्राइविट आप में भी नहीं करवा सकता है देवदासी सिस्टम जो होता है कान सुप्रीम कोट की जजँमेंट के द्वारा बताया गया कि देवदासी जो सिस्टम है कल्चल प्रैक्टिस है एक सोशिल प्रैक्टिस है अ मंदिरों में जो यूजज होती थी इसको इसको बैसिकिली में कि हमारा अनुछेद नंबर तेज जो है प्रोइबिट करता है Slavery ये नहीं allowed, वैसे Slavery कब abolish होई है देश के अंदर जड़ा इसको बताईएगा ज़रूर मुझे ये मैंने आपको Lecture No.1 में बताए था To punish these acts, ये basically कानून भी बनाया गया And forced slavery Exploitation नहीं करने देंगे किसी वेसिस पे, जहां पर दो clarity से बताया गया Anुचेद No.24 Very specifically बच्चो के लिए ये उस vulnerable society Anुचेद No.23 उस vulnerable लोगों के लिए है जिनके लिए जिनकर कोई travel बेगार हो गया हो, किसी के लिए बच्चा हो Anुचेद No.24 Very specifically बच्चो के लिए इसमें कुछ interesting चीज भी जानने को पर लेगी Prohibition of Employment of Children in Factories पर एक बात notice कीजएगा अगर आप इसको पूरा पढ़ेंगे 14 साल से नीचे का ये article क्या कहता है 14 साल से नीचे का कोई भी बच्चा किसी भी Factory में या माइन में Employed नहीं होना चाहिए In any hazardous employment या नहीं कि अगर non-hazardous employment है तो हो सकता है Constitution के अंदर Categorically ये लिखा गया है कि 14 साल से नीचे के बच्चो को आप Employee नहीं कर सकते माइन में, Factory में या hazardous employment में But it does not say about anything else Why do you think this happened? ऐसा नहीं था कि Founding Fathers को पता नहीं था The thing is that कि आप अगर Indian Society को Analyze करोगे तो it's a very complex situation here Complex कैसे? 70% जब आजाद हुए थे हम 70-75% था हमारा जो देश था वो गावों में बसता था अब गावों में क्या होता है कि जब खेतों में जो काम होता है उसमें बच्चे मदद करते है चोटे-चोटे बच्चे 10 साल के, 12 साल के, 14 साल के बच्चे चले जाते है हमारे जीतने भी उद्ध्योग है घर में जब कुछ जो बिल्कुल जो नीचे का सारा का सारा तबका है उसमें बच्चे लोग वही काम कर रहे होते हैं, जो माता-पिता कर रहे होते हैं, वो साथ-साथ कर रहे होते हैं तो उस समय यह possible नहीं था, तब actually में सिर्फ यही प्रावधान possible था आने वाले किसी समय में there is a huge possibility कि हम fundamental rights में include कर दें कि बच्चे का जो employment है 14 साल से नीचे का, वो किसी भी परकार का employment possible नहीं है but we are a little bit far away from that, तो for now Indian constitution only says कि 14 साल से नीचे का जो बच्चा है, उसका जो employment है, वो mine factory और hazardous employment में नहीं होना चाहिए it does not prohibit their employment in any harmless or innocent work यह specifically इसलिए था, क्योंकि भारत के समाज में इस प्रकार से था, कि बच्चे जो थे वो घर के काम में हाथ पाट बटाते ही थे अब इससे एक problem create हुई, जिसके लिए हमें फिर अलग से एक specifically क्या गया इससे क्या हुआ कि जो यह धाबे वाबे लोग होते हैं, रेस्टोरेंट होते हैं, यह बच्चों को employ करने लगे इसके लिए भारत सरकार ने एक अलग से कानून बनाया इन 2006, the government banned the employment of children as domestic servants घर के काम में कर लो, दूसरों के घर पे मेड नहीं बनाना है और workers in business establishment, hotel में, ढाबए में, रेस्टोरेंट में, shop, factories, resorts, spa, tea shop और सो ओन, वो कानून, constitution में इसलिए बनाया गया था कि घरवर के जो काम होते हैं, खेतों वेतों में कई बर बच्चे काम करते हैं देटों में उनका mismanagement किया तो फाइनली 2016 में कहा कि ऐसा नहीं है कि बच्चों को आप वैसे आपको लग रहा है कि हजार्डस नहीं है तो यह हामलेस हो जाएगी नहीं, बिल्कुल नहीं, फिर निंग को हटा दिया गया और इस परकार से जितनी भी बिजनेस इस्टेबलिशमेंट है या कहीं पर भी डॉमेस्टिक सर्वेंट पर जब भी कभी आप देखें आपके पड़ोस में कोई बच्चे को ऐसे इंब्लॉई कर रखा है, तो आप डिरेक्टली, वेरी क्लिरली आप पुलिस को रिपोर्ट कर सकते हैं इस बात के लिए अब अनुछेद 24 के बाद जब हम एक्सप्लॉइटेशन की बात को खतम कर लेते हैं, तो एक महतपूर्ण मुद्दा रह जाता है देश के लिए, नागरिकों के लिए, धर्म religion taps into something very unique and very primal of human beings, हमारे देश ने इस बात का निड़ने लिया, कि हम सारे के सारे धर्मों को अपने देश में बसाएंगे, सब रहेंगे, मिल बाट कर रहेंगे, दूसरे के साथ दोस्ती कर कर रहेंगे, उसके लिए उन्होंने कहा कि धर्म का भी पूरी सवतनतरता देनी है, और वो constitution में दी गई freedom of religion और चार आर्टिकल के दुआरा, अनुचेद नमबर 25, 26, 27 और 28, अनुचेद नमबर 25 इंडिविजुल की है, और अनुचेद नमबर 26 जो है, वो groups की है, collective religious freedom, दीखते हैं, article नमबर 25 काफी लंबा सा रहा है, ठीक है, वर ऐसे notice करो कि तो देखने का कह है, freedom of conscience, freedom of profession, freedom of practice and freedom of propagation of religion, धरम का conscience, धरम का profession, धरम का practice और प्रोपगेट, इन ये सब करने का अधिकार है, बस इस से public order, morality और health का नुकसान नहीं होना चाहिए, और ऐसा नहीं है, अगर जरूरत पड़ी है, तो regulate और restrict किया जा सकता है, कोई भी economical, financial, political और secular activity, religious practice से, तो ऐसा नह में कुछ भी किया जा सकता है, अगर government को जरूरत पड़ती है, तो किसी ही पर, चाहिए, economic हो, financial हो, regular हो, secular हो, religious हो, अगर regulate करना पड़े ऐसी activity को किया जा सकता है, providing for social welfare and reform of throwing open of Hindu religion institution of a public character to all classes and sections of Hindu explanation, आई ये बात करते हैं, तो article 25 के अंदर चार शब्द बहुत important है, consign, profess, practice and propagate, चा आपको, सब को, पूरे के पूरे देश में, हर एक नागरिक को, citizens को, ये foreigners को भी है, foreigner अगर कोई आता है, और उसके पास ऐसा कोई religion है, जो कि हमारे देश में है ही नहीं, वो भी follow कर सकता है, उसके भी ये पास पूरे अधिकार है, या कोई foreign Christian आ गया है, foreign Hindu आ गया, foreign Muslim आ गया, अधिकार, धर्म के अधिकार सब के पास है, दोनो citizens और non citizens के पास है, क्या कहता है, freedom of conscience का क्या मतलब होता है, पहले वाला, inner freedom of an individual to mold his relation with God or creatures in whatever way he desires, कहने का मतलब है, आप अपने भगवान के साथ, जिस प्रकार का रिष्टा रखना चाहते हैं, रख सकते हैं, अगर आपके अं और your spirituality, your religion is your personal matter, कोई चिंता की बात नहीं है, जैसा भी आपको पसंद है, आप आराम से कीजिए, right to profess, declaration of once religious beliefs and faith openly and freely, बता भी सकते हैं, घबराने की कोई बात नहीं है, आपके जो विचार है, भक्ती के, spirituality के, profess कीजिए, किसी को बताना चाहते हैं, कि मैं ऐसी ऐसी बाते मानता हूँ, आप भी सुनिये, काफी अच्छी लगेंगी, ऐसे ऐसे विचार है मेरे spirituality के, you can profess them, religious or spiritual, दोनों विचार, right to practice, performance of religious worship, rituals, ceremonies and exhibition of beliefs and the ideas, धर्म सिर्फो सिर्फ अंदर से मानने की बात नहीं है, धर्म के अंदर एक expression का बहुत important component है, आपके धर्म से संबंदित particular rituals होते हैं, ध इस बात को clear cut दिखाने का दिकार है कि ये धर्म हूँ, मैं इन चीजों को मानता हूँ, ceremony जो हो, belief हो, जो ideas हो, अच्छी तरह से पूरी तरीके से मान सकते हैं, and right to propagate, transmission and dissemination of one's religious belief to others or exposition of tenets to one religion, किसी दिन पार्क में बैठ के आप अपने धर्म दूसरे लोगों को समझा भी सकते information दीजे, जितने भी लोगों को अच्छा दे सकते हैं, तो ये तीन, चार शब्दों को ध्यान रखेगा, conscience, profess, practice or propagate, इन चारों की complete freedom दी गई, individually, ये article 25 में individual religious freedom दी गई है, but, again, हर जंगे पर बट है, absolute right नहीं है, एक भी fundamental right, everywhere there is a reasonable restriction, here also, it does not include right to convert another person, to one's own religion, forcible conversion impinge on the freedom of conscience, guaranteed to all the person alike, non-forcible conversion आप कर सकते हैं, प्रोगेट करेंगे अगर अपने आपके धर्म को, और सामने वाले की, जो freedom of conscience है, उसको लगता है, कि आपके धर्म में उसे कुछ ऐसा महतवपून, उसको feel हो रहा है, he feels something else, तो वो कर सकता है, but compulsion, forcible conversion, basically allowed नहीं है, Indian constitution के according, it clear that article 24 से सिर्फ religious belief ही नहीं, but religious practices, जो rituals होते हैं, आप ये बात तो जानते हैं कि अलग-अलग धर्म की अलग-अलग religious practices होती हैं, बच्चा होने पे अलग होती हैं, शादी होने पे अलग-अलग होती हैं, तो वो religious practices धर्म से specific हैं, right, अलग-अलग धर्म अलग-अलग follow करते है तो सिर्फ और सिर्फ जो doctrines हैं धर्म के, सिर्फ वो नहीं, अगर मुसल्मान है, वो सिर्फ कुरान को मानते हैं, वो doctrine हैं, लेकिन जो religious practices हैं, वो भी included है article 25 के अंदर, उसी प्रकार से अगर हिंदू जो हैं, उनके वेदों को माना जाता है, रामायन, माभारत, गीता को माना परंतु उसके साथ-साथ जो उनकी religious practices हैं, बच्चा होने पर, सिक्षा देने पर, प्यूरिटी अचीव होने पर, festivals की जो चीजे होती हैं, उसमें जो rituals होते हैं, जैसे पूजा पाठ का जो तरीका होता है, वो सारी के सारे parts, article 25 आपको cover कर कर देता है, these rights are available to all persons, citizens, as well as non-citizens, foreigner भी आ गए न, जिनके पास भारत का passport नहीं है, उनको भी अधिकार है, and now this article specifically mentions two interesting points, सबसे पहले, constitution में लिखा हुआ ये, it says, wearing and caring of किर्पान is to be included in the profession of the Sikh religion, अब क्या होता है कि किर्पान को कई जहंग उपर, अगर ऐसा होता है कि कहीं पर complex situation ही होती है, कि उसको हतियार मान लिया जा सकता था, however, वो धर्म का, religion, ritual का, religion का ही एक पार्ट है, इस चीज को specify करना पड़ा Indian constitution में, and from where on, दूसरी ये वाली बात थी, कि जब इस constitution में, जब कहीं पर भी, इस article में, जब Hindu word का use होता है, तो उसमें Sikh, Jain और Buddhism, इन सब को include करके बताया गया है, ठीक है, तो Sikh के लिए specific, Sikh धर्म के लोग ही किरपान लेकर घूम सकते हैं, अगर बाकी धर्म के लोग अगर किरपान लेकर घूमेंगे, तो वो माना जाएगा कि वो हतियार लेकर घूम रहे है, याद रखेगा, that is a particular religious tenet applicable only to that particular religion, and इसके साथ-साथ, this is just a convenient factor, कि जो Hindu धर्म है, जब ये word यूज किया ग बुद्धिजम को इंक्लूड किया गया, आप देखिए, आर्टिकल को आप पढ़ें पूरा, तो यहाँ पर, providing for social welfare repair, throwing open of Hindu religious institution of a public character to all classes, sections of Hindus, तो यहाँ पर जब ये word Hindu use हुआ है, तो इसमें सिख जैन और बुद्धिजम को इंक्लूड करके किया गया है, आर्टिकल नूमर 26, freedom to manage religious affairs subject to public order, morality and health, every religious denomination के पास चार अधिकार दिये गए है, जैसा कि मैंने बताया था कि आर्टिकल 25 इंडिविजुल राइट्स ते रहा है, आर्टिकल 26 collective right देता है, collective right, तो यानि कि जो religious groups है, religious denomination है, religious sanctions है, उनके पास कौन कौन से अधिकार है, चार, अपना institution establish कर सकते हैं, maintain क सकते हैं, धर्म के अनुसार अपने खुद के affairs खुद मैनेज कर सकते हैं, movable और immovable property acquire कर सकते हैं, administer such property in accordance with the law, but ये बात ध्यान रखेगा subject to public order, morality and health, ये पहले वाले में भी है, ये 26 वाले में भी है, आर्टिकल 25 इंडिविजुल के लिए है, आर्टिकल 26 gives us the collective freedom of the religion, आर्टिक बनाने का charitable purposes के लिए किसी वी परकार से, right to manage its own affairs in the matters of religion, right to own and acquire, right to administer, ठीक है, ये वाली बात हम कर चुके हैं, आर्टिकल 26 protects collective freedom of religion, religious denomination क्या होती है, this question often comes in front of the Supreme Court, ठीक है, अब जैसे example देते है, राम कृष्ण मिशन, आपने बात सुनी है इनके बारे में, राम कृष्ण मिशन क कुछ होता है, और्बिंदो सोसाइटी, ऐसा कुछ सुना है, आनन्द मार्ग ये कुछ सुना होता है, अब इसमें ये वाली बात पर decide होना होता है कि कौन सी चीज एक religious denomination है और कौन सी चीज नहीं है, ठीक है, अब जैसे example के तौर पे देखे, तो राम कृष्ण मिशन को religious denomination माना गया है हिंदु धर्म के अंदर, आनन्द मार्ग को एक religious denomination माना गया है हिंदु धर्म के अंदर, परन्तु और्बिंदो सोसाइटी को religious denomination नहीं माना गया है, कोट की अलग-अलग judgments के दुआरा ये आया गया है, तो ये prelims में याद करने के लिए है, ये mentioned it है लक्ष्मिक लिए बाद ध्यान रखेगा, इन सब के ऊपर आर्टिकल 26 अपलाई हो रहा है, और बिंदो सोसाइटी के ऊपर नहीं होता, उसके ऊपर एक कानून लगता है, स्टेटूटरी कानून जो सोसाइटी अक्ट है, आर्टिकल नमबर 26, आर्टिकल 27, ठीक है, 26 के बाद सता ही साग लिए बाद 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 इंडिया में नहीं है, पर उन्तों युनाइटिट स्टेट्स में एक मेजर डिबेट है, ज्यादा, भारत में कम है, इन्दिया में वो डिबेट ये है कि जो जो रिलिजियस ओर्गनाईजेशन से, उन पर टेक्स क्यों नहीं लगते है, collect करेगी धर्म के ऊपर तो state secular नहीं रहे की क्योंकि वो जो tax collect किया जाता है उसी अगर religion के किसी particular issue से religion denomination से tax collect होगा वो tax universal उसे account में चला जाएका treasury में चला जाएका इंडिया की now that money becomes religious अब basically state उस धर्म की promotion के लिए अगर पैसे को use ना करे तो ये भी गलत होगा अगर आपसे tax लिया जाता है तो this is important ना कि अब सरकार उस पैसे से देश की development करें लेकिन अगर धर्म से पैसा लिया गया है तो फिर basically state को अब धर्म की भी promotion करनी पड़ेगी किसी भी धर्म की specifically उस religious denomination की करनी पड़ेगी जिससे tax लिया अब इसके अंदर हमारे जो state होती है उसका secular character जो है थोड़ा सा कमजोर हो सकता है इसलिए religious denomination से बोला गया कि कोई tax नहीं पे करना पड़ेगा persons को which are specifically appropriated in payment article says no person shall be compelled to pay any taxes for the promotion or maintenance of any particular religion or religious denomination कहने का मतलब है कि आप से जो भी tax लिया जाएगा उसको कभी भी धर्म के लिए यूज नहीं किया जाएगा या फिर specifically एक ऐसा tax नहीं यूज किया बनाया जाएगा जो सिर्फ religion की promotion के लिए concept समझेगा आप से tax लिए income tax लिया जाता है property tax लिया जाता है vehicle tax लिया जाता है GST लिया जाता है परन्तु ऐसा और कई बार आप से CES भी लिया जाता है आपके mobile wheel में एक CES लगता है जो जिस पैसे को specifically mobile development mobile technology की development के लिए tower लगवाने के लिए यूज होते है आपके पास कुछ ऐसा tax लगता है जिससे सिफ road की development होती है कुछ CES होते हैं जिससे environment says होता है कई चीजों के उपर गाडियों के उपर वो ऐसा कभी भी धर्म से context में नहीं है कि आप से कोई tax लगाए जाए specifically और उस specifically tax को use किया जाए किसी भी particular religious की promotion के लिए no tax, you will not be compelled पहले होता था जैसे पुराने मोनार्क होते थे धर्म का tax लगा देते तिस specifically ऐसा नहीं होगा States should not spend the public money collected by way of tax for promotion or maintenance of the religion ठीक है, तो ये कोशिश करता है कि ना किसी religion को favor किया जाए, patronize किया जाए support ribbon religion or the other लेकिन एक बात ध्यान रखेगा कि जो normal taxes इखटे होते हैं, सरकार के पास जो tax जाते हैं उस tax से equally सारे धर्मों के उपर यूज किया जा सकता है तो किसी particular धर्म को कभी extra कुछ grant चाहिए हो कुछ बहुत ही कोई छोटा धर्म है उनका कोई school बनाने के लिए state की तरफ से grant हो, तो दे दी जाती है उसमें कोई बुरी बात नहीं है पर उन्तों आपके उपर text नहीं लगेगा धर्म से संबन मित कभी भी very important criteria article number 28 freedom as to attendance as religious instructions और religious worship in certain educational institute यहाँ पर सिक्षा और धर्म को mix करके बात किया जाएगा भई, सिक्षा और धर्म के बारे में बात होगी देखिए मैं बतातों पूरा क्या होता है no religious instruction shall be provided in educational institution wholly maintained out of the state funds state की secular character को maintain करने के लिए खा गया अगर ऐसा कोई शिक्षा का संस्थान है जिसको पूरा का पूरा state के पैसों से फंड किया जाता है government के पैसों से फंड किया जाता है यह बात ध्यान रखेगा understanding religion learning about religion is not religious instructions यह मत कहना कि सर मैं government school में पड़ता था और सारे के सारे थर्मों के बारे में पड़ाया गया था बच्पन में religious instruction is an entirely different thing learning about religion is an entirely different thing however this provision shall not apply to an educational institute administered by the state but established under an endowment or trust requiring imparting religious instruction in such institution लेकिन अगर कोई एक specifically ऐसा institution है जो की particularly बनाया इसले गया है कि religious instructions को impart करना है किसी trust के दुआरा या फिर किसी भी और endowment के दुआरा और उसको state administer कर रहा है तो वहाँ पर basically उसका purpose ही religious instruction देना है तो फिर उसको बारे में क्या गलत होगा no person attending any educational institution recognized by the state or receiving aid out of the state funds shall be required to attend any religious instruction or worship in this institution without his consent ठीक है तो state या state fund से चलने वाला कोई भी institution होता है अगर वहाँ पर religious instruction दी जा रही हों तो कोई भी consent के बिना नहीं ले सकता है अच्छा यह बात मत कीजिए अब आप यह मत बोलेगा कि sir universities में तो हो सकता है कई universities में वेद भी पढ़ाए जाते हैं वेद की PhD कैसे करेगा कोई sir गीता भी पढ़ा ही जाते है गीता की PhD कोई कैसे करेगा sir कुरान भी कहीं पर पढ़ा सकते है that is not religious instructions again there is a difference between learning about religious text and religious instruction इस बात को interfere करके रखेगा ठीक है इस बार में complete clarity रखेगा अगर school में गीता के पाठ पढ़ाए जाएं अगर school में किसी religious किताब के बारे में बताया जाएं religious के कुछ principles बताया जाएं Jesus के बारे में बताया जाएं तो ये नहीं है कि वो religious instruction है वो सिर्फ knowledge instruction नहीं है वो religious knowledge है religious instruction entirely different चीज़ होती है जो कि state के पास allowed नहीं होती है article 28 चार प्रकार के educational institute बताता है institutions wholly maintained by the state institutions administered by the state परंतु endowment और trust के दुआरा बनाए गए है institutions recognized by the state institutions receiving aid from the state ठीक है तो चार हो गए पहले वाला तो सब कुछ state का है administer, maintain, पैसा, सब state के उपर दूसरे वाला administration state का है परंतु पैसा, fund जो है वो किसी trust से, endowment से आया हुआ है ठीक है, trust और state का हुए third, institution recognized by the state सिर्फ recognition मिली एस state से परंतु ना state administer कर रहा है ना उसमें funding करता है और चौथे वाला institutions receiving aid from the state institute से कुछ aid थोड़ा सा support करते है पूरा administration के लिए पैसा नहीं परतू पैसा इन religious instruction is completely prohibited जो पहले वाला है completely state administer करता है किसी भी चीज को और state की funding से वो institute चलता है religious instruction completely banned है दूसरा B वाला state ये प्रिलिंस में question पूछा जाएगा simple बात है इसलिए थोड़ा रट्टा लगाईए आप इसका कि कौन से institute में कौन से educational institute में religious instruction और ये बहुत सालों से पूछा नहीं गया है तो आप समझ दीजिए कि radar पे है UPSC के एक अच्छा कौन सा educational institute होता है जिसमें religious instruction permitted है समीधान के according और किन में permitted नहीं है second वाला ऐसा जो कि state administer करता है परंतु किसी endowment या trust के दुआरा बनाया गया है पैसा then yes यहाँ पर religious instruction दी जा सकती है तीसरा institutions recognized by the state C and D religious instruction is permitted on a valentrally basis तो यहाँ पर aid मिल रही है आपको consent की जरूरत पड़ेगी दे सकते हैं अगर consent किसी ने मना कर दिया तो नहीं है फिर नहीं दे सकते हैं आप उसको मना कर सकते हैं यह थे हमारे अनुछेद नंबर 20 से 28 के बीच में अब हमारे पास सिर्फ दो fundamental rights बचे हैं article number 29 और 30 यह की fundamental right है minority के cultural rights educational and cultural rights और फिर article number 32 constitutional remedies lecture number 8 में हम इन दोनों बचे हुए fundamental rights को पढ़ेंगे और फिर एक general थोड़ी सी discussion करेंगे fundamental rights की summary के context में उच जो major और issues है fundamental rights है उनके बारे में discuss करेंगे article 29 से 35 जो बाकी बचा हुआ है वो होगा lecture number 8 के अंदर अगर आपको मेरे साथ जोड़ना है तो यह आप social media का account number profile address अमित के लोगर आप कहीं पर सर्च करेंगे you shall be able to find me अभी कोई doubt आते है fundamental rights में you can actually message me over there you need the pdfs and the notifications of the upcoming classes this is the telegram channel where you shall find me but आप लोगों का support इस series को चलाने के लिए बहुत सदर जरूरी है इस वीडियो को इस series को कहीं न कहीं आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर कीजिए यह एक लंबी series है जिसमें हम काफी study आई कि आपके लिए महनत कर रहा है कि आपके लिए पूरी पूरी लक्षमिकांद कर आई जाए and it is very pertinent and imperative that you share it with your friends और आप के पास अगर कोई appreciation के words हैं तो इस YouTube वीडियो के नीचे comments करके भी बता सकते हैं I would be glad to read them lecture 8 में I will see you tomorrow stay till the end I promise you, you will benefit a lot from this series you